Hello everyone, this side Monika Yadav, hope you all good. आज की इस वीडियो में मैं आपको एट्थ क्लास की सेल्फ प्रैक्टिस 10c करवाऊंगी। 10c का क्वेश्चन 1 2 मैं ऑलरेडी करवा चुकी हूँ। इस वीडियो में मैं क्वेश्चन 3 टू 7 कंप्लीट करवाऊंगी। इससे पहले की वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में और आई बटन में मिल जाएगा। चलो अभी एक्सरसाइज करते हैं। थर्ड क्वेश्चन देखिए, the measure of two adjacent angle of a parallelogram are in ratio four ratio five, find the measure of each angle of the parallelogram. Parallelogram की दो एडजेसेंट एंगल चार रेशो पाँच में है, ठीक है। यहाँ पे रेशो दे रखा है, फिर हम लेके चलते हैं let the common ratio between angles, let the common ratio between angles x, okay, then angles are, तो एंगल्स कौन कौन से हो जाते हैं हमारे, four x and five x, okay. यहाँ पर एक लाइन लिखेंगे, the adjacent angles of a parallelogram are supplementary. It means four x plus five x करते हैं तो हमारे पास कितना आता है, one eighty degree, okay. Four x और फाइव एक्स मिलके कितना बनाते हैं, nine x equal to one eighty degree. यहाँ से एक्स की वैल्यू आ जाएगी वन एट्टी डिग्री को डिवाइड कर देते हैं नाइन से, तो हमारे पास कितना आंसर आता है, twenty degree. X equal to twenty degree आ गया। पैरेललोग्राम के एंगल्स कौन कौन से थे, फोर एक्स और फाइव एक्स, ओके। तो यहाँ पे हम एक्स की वैल्यू रखेंगे फोर इंटू ट्वेंटी डिग्री, तो आएगा एट्टी डिग्री, और फाइव इंटू ट्वेंटी डिग्री रखेंगे तो हमारे पास कितना आएगा, हंड्रेड डिग्री, ठीक है। आपको पता ही है, और अपोजिट एंगल जो है इक्वल होते हैं, तो दो एंगल एटी डिग्री के होंगे और दो टेन डिग्री के होंगे। यहाँ पे हम लिख देंगे so the angles of parallelogram are eighty degree, eighty degree, hundred degree and hundred degree. अच्छा, यहाँ आपकी बुक में मिसप्रिंट है, आपके आंसर में वन हंड्रेड टेन मिलेगा। इस चीज़ को लेके बार बार मुझे मत बोलना, कभी-कभी आंसर में मिसप्रिंट हो जाते हैं। क्वेश्चन फोर करते हैं, two opposite angles of a parallelogram are, एक तो ये दिया हुआ है, एक ये दिया हुआ है। Find the measure of each angle of the parallelogram. हमें पैरेललोग्राम के सारे एंगल फाइंड आउट करके देने हैं। देखो यहाँ पे अपोजिट एंगल दे रखे हैं, तो हम पैरेललोग्राम की अपोजिट एंगल वाली प्रॉपर्टी यूज़ करेंगे। हम लिखेंगे सबसे पहले opposite angle of the parallelogram are equal. It means हमारे पास क्या आ गया है, five x minus twenty one degree equal है X plus seventy five degree के। ओके, अभी हम ट्रांसपोजिंग करते हैं, एक्स को ले आते हैं left hand side, five x के साथ ये माइनस होगा क्योंकि यहाँ प्लस का साइन ले रहा है, ठीक है। और ट्वेंटी वन डिग्री को ले जाते हैं राइट हैंड साइड, सेवेंटी फाइव के साथ ये क्या होने वाला है, देखो यहाँ ये नेगेटिव साइन के साथ है, इधर आएगा तो ये पॉजिटिव हो जाएगा। ओके, यहाँ पे आता है four x equals to ninety six degree. Okay, अभी हम फोर की ट्रांसपोजिंग कर देते हैं, ये नाइन्टी सिक्स डिग्री को डिवाइड करेगा, ये चला जाएगा फोर के टेबल से ट्वेंटी फोर डिग्री पे, ठीक है। ये हमारा एंगल नहीं आया है, एंगल क्या था हमारा, एक तो था five x minus twenty one degree और दूसरा था x plus seventy five degree. दो एंगल निकालते हैं पहले हम, five into twenty four degree minus twenty one degree और यहाँ पे लिखते हैं twenty four plus seventy five degree. Twenty four को फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे तो वन ट्वेंटी आएगा हमारे पास, इसमें से माइनस करते हैं ट्वेंटी वन डिग्री तो आता है नाइन्टी नाइन डिग्री। इनको ऐड करते हैं तो नाइन्टी नाइन डिग्री आ गया। दो एंगल तो हमारे पास आ गए, पैरेललोग्राम में होते हैं चार एंगल। अब आगे हम करेंगे, देखो मैं अगर पैरेललोग्राम बनाऊं तो ये नाइन्टी नाइन डिग्री का आ गया, ये भी नाइन्टी नाइन डिग्री का आ गया, रिमेनिंग एंगल ये रह गया, ये रह गया। अगर इसका नाम मैं रखूँ Z तो इसका नाम भी हम Z रखेंगे। क्लियर। अब हम यूज़ करेंगे the angle sum of a quadrilateral is three sixty degree. Okay, it means Z plus Z plus ninety nine plus ninety nine, इन पे डिग्री हो लगा लेना आप, equal to three sixty degree. Okay, यहाँ से आता है हमारे पास टू जेड प्लस ये आएगा one ninety eight degree equal to three sixty degree. Two Z equal to three sixty degree में से माइनस कर दो one ninety eight degree. Two Z equals to हमारे पास आएगा वन सिक्स टू डिग्री। देन हम टू से डिवाइड करेंगे तो z की वैल्यू आ जाएगी हमारे पास। टू से डिवाइड करते हैं तो क्या आता है एट्टी वन डिग्री। ठीक है, दो एंगल तो थे नाइन्टी नाइन डिग्री के, ठीक है, और दो एंगल कितने के हो गए, 81 डिग्री के, क्योंकि हमने एक एंगल z लिया था तो दूसरा भी z लिया था। क्वेश्चन 5 देखिए, the ratio of two adjacent sides of a parallelogram is seven ratio nine and its perimeter is 96 centimetre. Find the side of the parallelogram. यहाँ पे रेशो दे रखा है, पहले हम लेते हैं लेट द कॉमन रेशो। अगर हमने x ले लिया देन साइड्स क्या हो जाएंगी, then sides are seven x and nine x. देखो आपको पता ही है कि पैरेललोग्राम में अपोजिट साइड जो है इक्वल होती है, यही होता है ना। अ, अगर ये वाली साइड सेवन एक्स है देन ये वाली साइड भी सेवन एक्स होगी, और ये नाइन एक्स है देन ये वाली साइड भी नाइन एक्स होगी। देन हम लोगों को पेरीमीटर ऑफ द पैरेललोग्राम दे रखा है जो कि है 96 सेंटीमीटर। पेरीमीटर क्या होता है, सभी साइडों को ऐड किया जाता है ना पेरीमीटर में, दैट्स वाई हम seven x plus seven x plus nine x plus nine x कर देते हैं और इक्वल का साइन लगा के रख देते हैं 96 सेंटीमीटर। ओके, सेवन को सेवन से ऐड करेंगे तो fourteen x plus eighteen x equal to 96 centimetre. इनको ऐड कर लीजिए क्योंकि देखो दोनों ही ये एक्स वेरिएबल वाली टर्म है, है ना। इनको ऐड करते हैं तो आता है thirty two x equal to ninety six centimetre. यहाँ से हमें एक्स की वैल्यू मिलेगी 96 को हम डिवाइड करेंगे 32 से। ये देखो थ्री ज़ा पे जा रहा है, एक्स इक्वल टू थ्री आ चुका है हमारे पास। Then the sides are, side हमने क्या की ली थी, सेवन एक्स, एक और सेवन एक्स और एक नाइन एक्स थी, तो एक नाइन एक्स थी। यहाँ पे सब में वैल्यू रखेंगे सेवन इंटू थ्री तो आएगा ट्वेंटी वन सेंटीमीटर। यहाँ पे भी सेवन इंटू थ्री रखेंगे तो आएगा ट्वेंटी वन सेंटीमीटर, और यहाँ रखेंगे नाइन इंटू थ्री क्योंकि एक्स की वैल्यू थ्री निकली है तो आएगा ट्वेंटी सेवन सेंटीमीटर, और लास्ट वाली भी हमारी ट्वेंटी सेवन सेंटीमीटर आएगी। सिक्स क्वेश्चन देखिए, state whether the following quadrilateral are parallelogram और नॉट, गिव रीजन। इस क्वेश्चन में ना कुछ क्वाड्रिलेटरल्स हमें दिए हुए हैं तो हमें बताना है कि वो पैरेललोग्राम है या नहीं है, और जो भी बताओगे उसके पीछे एक रीज़न दोगे।
आप यहाँ देखोगे कि ये वाला पॉइंट है, इधर भी थ्री सेंटीमीटर है, इधर भी थ्री सेंटीमीटर है। सेम यहाँ से यहाँ तक फोर सेंटीमीटर है, तो यहाँ से यहाँ तक फोर सेंटीमीटर है। इट मीन्स, अ, डायगोनल जो है वो एक दूसरे को बाइसेक्ट कर रही है। इट मीन्स ये पैरेललोग्राम है, यहाँ क्या आएगा, यस डायगोनल्स क्या कर रही हैं, बाइसेक्ट कर रही हैं ईच अदर। बी पार्ट देखिए, यहाँ देखो पाँच सेंटीमीटर है, यहाँ भी पाँच सेंटीमीटर है, और यहाँ छः सेंटीमीटर की साइड है तो यहाँ भी छः सेंटीमीटर की साइड है। इट मीन्स ये पैरेललोग्राम है, क्योंकि पैरेललोग्राम में ही अपोजिट साइड इक्वल होती है। यहाँ लिखोगे yes अपोजिट साइड्स आर इक्वल, और अपोजिट साइड इक्वल है, इट मीन्स ये पैरेललोग्राम है। क्वेश्चन सी देखिए, यहाँ पे देखो ये एंगल सेवेंटी का है, ये एंगल भी सेवेंटी का है, ये अपोजिट एंगल्स है ना, लाई सेम इसी तरह से ये वन हंड्रेड टेन का है तो ये भी वन हंड्रेड टेन का है, क्योंकि देखो अपोजिट एंगल जो है वो इक्वल है। इट मीन्स ये क्या है, पैरेललोग्राम है। यस, यहाँ रीज़न लिखोगे, अपोजिट एंगल्स आर इक्वल, ठीक है। देखो यहाँ पे एंगल वन के इक्वल एंगल टू है, एंगल वन के इक्वल एंगल टू है, क्योंकि ये अल्टरनेट एंगल्स हैं, ठीक है। But different pair of opposite sides equal, तो यहाँ आंसर आएगा नो, इसलिए ये पैरेललोग्राम नहीं है। क्वेश्चन ई देखो, ये पॉइंट हम लेते हैं जहाँ डायगोनल इंटरसेक्ट हो रही है। अ, यहाँ से यहाँ तक की दूरी टू सेंटीमीटर है, तो यहाँ से यहाँ तक की दूरी टू सेंटीमीटर है, ये तो बिल्कुल ठीक है। और यहाँ से यहाँ की दूरी तीन सेंटीमीटर है और यहाँ से यहाँ तक की दूरी चार सेंटीमीटर है। इट मीन्स डायगोनल बाइसेक्ट नहीं हो रही, और डायगोनल बाइसेक्ट नहीं हो रही इट मीन्स ये पैरेललोग्राम नहीं है। यहाँ लिखोगे नो और रीज़न में क्या दोगे, diagonals do not bisect each other.
क्वेश्चन एफ देखिए, हंड्रेड का अपोजिट एंगल भी हंड्रेड है, ये चीज़ तो ठीक है, बट यहाँ पे देखो, यहाँ पे सेवेंटी फाइव है और यहाँ पे एट्टी फाइव है, और पैरेललोग्राम में तो अपोजिट एंगल इक्वल होते हैं, यहाँ अपोजिट एंगल इक्वल नहीं है। आंसर में लिखोगे नो। देखो एक साइड का पेयर तो ठीक है, एक साइड का नहीं है, इसलिए रीज़न में लिखेंगे only one pair of opposite angles are equal, सिर्फ एक ही पेयर इक्वल है, इसलिए ये पैरेललोग्राम नहीं है। क्वेश्चन सेवन देखिए, find the value of A and B that would make the quadrilateral a parallelogram. हमें ए और बी की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। अ, इनकी वैल्यू ऐसी होगी कि ये जो भी है ये Quadrilateral को पैरेललोग्राम बनाएगा। आपको पता है यहाँ साइडें दी हुई है, तो आप यहाँ पे यूज़ करोगे opposite side of a parallelogram are equal, और उसी की हेल्प से हम इनकी वैल्यू फाइंड आउट करेंगे। ठीक है, जैसे कि फाइव ए माइनस थर्टीन, इसके अपोजिट साइड कौन सी दे रखी है, थ्री ए माइनस फाइव, इनको इक्वल रखेंगे और इस तरह से हम, अ, वेरिएबल्स की वैल्यू फाइंड आउट करेंगे। ठीक है, इक्वेशन आ गई, इसको हम सोल्व कर लेते हैं। फाइव ए, यहाँ से थ्री ए की ट्रांसपोजिंग कर देते हैं लेफ्ट हैंड साइड, तो ये नेगेटिव हो जाता है माइनस फाइव, और इस थर्टीन की, अ, ट्रांसपोजिंग करते हैं राइट हैंड साइड। थर्टीन देखिए यहाँ पे नेगेटिव है, जब ये राइट हैंड साइड जाएगा तो ये क्या हो जाएगा, पॉजिटिव। ओके, फाइव ए में से थ्री ए जाएगा तो हमारे पास टू ए बचेगा, यहाँ इक्वल का साइन लगाएंगे, और थर्टीन में से फाइव माइनस करते हैं तो क्या बचता है, एट। अभी हम इस टू की भी ट्रांसपोजिंग करेंगे, टू इधर जाके राइट हैंड साइड जाके डिवाइड करेगा, टू के टेबल में एट आता है फोर पे। इस तरह से ए की वैल्यू हमारे पास क्या आ चुकी है, फोर। दूसरी साइड की बात करें तो एक जी के दिया हुआ है ten B minus three equals to eight B. Okay, अभी इसको सोल्व करेंगे, अ, इस थ्री की ट्रांसपोजिंग कर देते हैं पहले right hand side, ten B equal to eight B plus three, plus three क्यों आया, ये इधर नेगेटिव था और जब ये राइट हैंड साइड जाएगा तो ये पॉजिटिव हो जाएगा। अभी एट बी की ट्रांसपोजिंग करेंगे हम, अ, लेफ्ट हैंड साइड, ये टेन के साथ आके माइनस होगा। ठीक है, इधर रह जाएगा सिर्फ थ्री, यहाँ रहेगा two b equals to three. अभी टू की भी ट्रांसपोजिंग कर देते हैं, ये टू जाके इधर डिवाइड करेगा, आप पूरा इसको डिवाइड करोगे तो डेसिमल में आंसर आ जाएगा वन डेसिमल फाइव। बी की वैल्यू क्या है, वन डेसिमल फाइव। ए की वैल्यू क्या आई थी, फोर। क्वेश्चन बी करते हैं। मैं इस पैरेललोग्राम का नाम रख देती हूँ ए बी सी डी। आप यहाँ देखोगे कि आपको यहाँ एंगल्स दिए हुए हैं, ठीक है। आपको पता है opposite angle of a parallelogram are equal, it means angle A के इक्वल है एंगल सी और एंगल बी के इक्वल है एंगल डी, ठीक है जी। आप देखोगे यहाँ अपोजिट एंगल वाली थ्योरम हम यूज़ नहीं कर रहे क्योंकि वेरिएबल डिफरेंट डिफरेंट है। हम क्या करेंगे, angle C plus angle D करेंगे। ये देखो एडजेसेंट एंगल है ना, एंगल सी और D, that is equal to 180 degree. यहाँ पे रीज़न दे दोगे, the sum of adjacent angle of a parallelogram is 180 degree. C की जगह पे हमें एंगल ए की वैल्यू रखनी है, क्या, four A minus eight degree bracket के अंदर रख दो, ठीक है। देन प्लस का साइन, देन हम एंगल डी की वैल्यू लिखेंगे eight A minus ten degree equal to one eighty degree. अब इस इक्वेशन को हम सोल्व करेंगे, ओके। अभी हम ब्रैकेट ऑपरेट कर देते हैं। फोर ए के साथ हम एट ए ले आते हैं, ये पॉजिटिव है, eight A negative eight degree के साथ नेगेटिव टेन डिग्री रखते हैं, that is equal to one eighty degree. ये दोनों प्लस होते हैं तो क्या आता है, twelve A minus eighteen degree equal to one eighty degree. इस एटीन डिग्री की हम ट्रांसपोजिंग कर देते हैं राइट हैंड साइड, तो यहाँ हमारे पास आएगा twelve A equal to one eighty degree plus eighteen degree, तो हमारे पास आता है twelve A equal to one hundred ninety eight degree. अभी हम ट्वेल्व की भी ट्रांसपोजिंग कर देते हैं, ये ए के साथ मल्टीप्लाई हो रहा था तो राइट हैंड साइड जाएगा तो ये क्या करेगा, डिवाइड। ट्वेल्व से डिवाइड करेंगे तो ये डेसिमल में आंसर आएगा सिक्सटीन डेसिमल फाइव। ए की वैल्यू हमारे पास आ गई है, अभी हम बी की वैल्यू निकालेंगे। देखो बी की वैल्यू भी इतनी इजीली नहीं निकलेगी, पहले हमें ना एंगल डी की वैल्यू निकालनी पड़ेगी, क्योंकि देखो बी वेरिएबल इसके पास है और इसका अपोजिट एंगल ये वाला एंगल पड़ रहा है। जब हमें ये पता चल जाएगा फिर हम वाले एक्सप्रेशन के इक्वल टू वो एंगल रख देंगे, ठीक है। पहले हम निकालते हैं एट ए माइनस टेन की वैल्यू।
Eight into sixteen decimal five, उसमें से माइनस करेंगे टेन डिग्री। ओके, मल्टीप्लाई करते हैं तो आएगा वन हंड्रेड थर्टी टू, इसमें से माइनस करेंगे टेन डिग्री तो हमारे पास आएगा one hundred twenty two degree. It means angle D कितने का है, वन हंड्रेड ट्वेंटी टू डिग्री का। अभी हम क्या करेंगे, five B plus six degree equal to रखेंगे वन हंड्रेड ट्वेंटी टू डिग्री। यहाँ लिख देंगे, ऊपर लिख रही हूँ मैं, the opposite angle of a parallelogram are equal. ठीक है, five B equal to one hundred twenty two degree minus six, five B equal to क्या आ जाएगा हमारे पास, माइनस करेंगे तो वन हंड्रेड सिक्सटीन डिग्री। अभी हम बी की वैल्यू निकालेंगे, वन हंड्रेड सिक्सटीन डिग्री को डिवाइड कर देंगे फाइव से। डिवाइड करोगे तो हमारा आंसर आएगा डेसिमल में twenty three decimal two. B की वैल्यू क्या आ गई है, twenty three decimal two. Question C करेंगे, यहाँ हमें डायगनल्स दे रखी है तो सबसे पहले हम ऊपर लिखेंगे the diagonals of a parallelogram bisect each other. जहाँ ये इंटरसेक्ट पॉइंट है ये वाला, इट मीन्स डायगोनल का ये पार्ट इक्वल है इससे और ये वाला पार्ट इक्वल होगा इससे। ठीक है, हम ये वाला डायगोनल पे काम नहीं करेंगे। देखो इसमें वेरिएबल अलग-अलग दे रखी है, जिसमें वेरिएबल सेम दे रखी है उस वाले डायगोनल पे पहले काम करेंगे। ओके, इसमें हमें दे रखा है फाइव बी माइनस सेवन, ये इक्वल है किसके, थ्री बी प्लस सिक्स के। ओके, हमने ये इक्वल कर रख दिया। अब इसको हम सोल्व करेंगे, थ्री बी की ट्रांसपोजिंग करेंगे लेफ्ट हैंड साइड, यहाँ ये नेगेटिव हो जाएगा और इस नेगेटिव सेवन की ट्रांसपोजिंग करेंगे राइट हैंड साइड तो ये इधर आके पॉजिटिव हो जाता है। हमारे पास आएगा two B equal to thirteen. अब इस टू की भी ट्रांसपोजिंग करें तो बी की वैल्यू आ जाती है थर्टीन को डिवाइड करना है टू से, तो हमारे पास क्या आएगा सिक्स डेसिमल फाइव। ये बी की वैल्यू आ गई है। ओके, हमारे पास आ गया है B equal to six decimal five. अच्छा, ए वाला वेरिएबल निकालने के लिए हम दूसरे डायगोनल पे काम करेंगे जिसमें दे रखा था three B minus five equal होगा किसके, टू ए के। ओके, यहाँ पे हम बी की वैल्यू रखेंगे थ्री मल्टीप्लाई बी की वैल्यू क्या है, ये six decimal five minus five equal to two A. Okay, इनको मल्टीप्लाई करते हैं तो आता है nineteen decimal five minus five equal to two A. Minus करते हैं तो फोर्टीन डेसिमल फाइव आता है।
That is equal to two A. हम टू की भी ट्रांसपोजिंग कर देते हैं, ये फोर्टीन डेसिमल फाइव को डिवाइड करेगा तो हमारे पास ए की वैल्यू आ जाती है। इसको डिवाइड करेंगे तो डेसिमल में हमारा आंसर आएगा seven decimal two five. A equal to क्या आ गया है, सेवन डेसिमल टू फाइव। आप लोगों की सेल्फ प्रैक्टिस 10c कंप्लीट हो चुकी है। Hope you like this video. If you like then press like button and share with your friend. I will upload your next video soon. Till then bye bye, take care, stay connected.